Welcome back to the channel banking Sarthi. So guys, आज हम डिस्कस करने वाले हैं नाइन्थ December का the vocab show, जिसमें हम कवर करेंगे आज की बहुत ही इंपॉर्टेंट वोकेबलरीज। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला वर्ड है अनअर्थ। अनअर्थ क्या है? ये एक वर्ब है जिसका मतलब होता है find something in ground by digging, यानी खोद कर कोई भी ग्राउंड से कुछ चीज़ को निकालना, कुछ फाइंड करना, उसे हम कहते हैं अनअर्थ करना। सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे? एक्ज्यूम या एक्सकवेट। एंटोनिम्स क्या हो जाएंगे? बरी। बरी मतलब क्या होता है? दफनाना। याद करने की ट्रिक देखिए, अर्थ के अंदर रखे ट्रेजर को अनअर्थ किया, यानी अर्थ के नीचे मिट्टी में के अंदर कोई ट्रेजर रखा हुआ था, उसे क्या किया? अनअर्थ किया, यानी ग्राउंड में उस ट्रेजर को फाइंड किया गया। ठीक है, सिनोन एग्जाम्पल क्या हो जाएगा? Farmers still sometimes unearth human bones here, यानी फार्मर्स अभी भी कभी-कभी ग्राउंड के अंदर क्या पाते हैं? ह्यूमन बोन्स मिलते हैं इस जगह पे। ठीक है, तो यहाँ हमने देखा कि इस वर्ड को सेंटेंस में कैसे यूज़ करना है। मूव करेंगे नेक्स्ट वर्ड पे। नेक्स्ट वर्ड है रेप्यूडी रेप्यूडिएट। रेपुडिएट क्या होता है? ये एक वर्ब है जिसका मतलब होता है रेफ्यूज टू एक्सेप्ट या इग्नोर, यानी किसी भी चीज़ को स्वीकार करने से मना कर देना, रेफ्यूज़ कर देना या किसी भी चीज़ को इग्नोर करना। सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? रिनाउंस या डिसेवो। एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? इम्प्रेस। याद करने की ट्रिक देखिए, कैंडिडेट के डॉक्यूमेंट को रेपुडेट कर दिया गया, यानी कैंडिडेट के का जो डॉक्यूमेंट था उसे एक्सेप्ट करने से मना कर दिया गया, उसके डॉक्यूमेंट को इग्नोर कर दिया गया। एग्जाम्पल देखेंगे, we repudiate this kind of intolerance, हम इस तरह के इंटॉलरेंस को रेपुडिएट करते हैं, इसे हम रेफ्यूज़ करते हैं। तो ट्रिक में हमने देखा कि इस वर्ड को कैसे याद रखेंगे और एग्जाम्पल में हमने सीखा कि इस वर्ड को सेंटेंस में कैसे यूज़ करेंगे। मूव करते हैं नेक्स्ट वर्ड पे। नेक्स्ट वर्ड है हमारा बटेरस। बटेरस क्या होता है? ये एक वर्ब है जिसका मतलब होता है टू गिव सपोर्ट टू और स्ट्रेंथन समथिंग, यानी किसी भी चीज़ को सपोर्ट देना या उसे स्ट्रेंथन करना, यानी उसे और मजबूती प्रदान करना, क्या कहलाता है? बटरस कहलाता है। सिनोनिम्स देखेंगे, फोर्टिफाई या अंडरपिन। एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? डिसइंचेंट। याद करने की ट्रिक देखिए, इस बिजनेस ट्रस्ट को बटरस की ज़रूरत है, यानी ये जो बिजनेस ट्रस्ट है, ये जो संस्था है बिजनेस की, इसे बटरस की ज़रूरत है, यानी इसे और मजबूती की ज़रूरत है, इसे सपोर्ट की ज़रूरत है। तो इस ट्रिक से आप ये वर्ड याद रख लोगे। एग्जाम्पल देखिए, you can buttress an argument with solid fact. आप किसी आर्ग्यूमेंट को किसी सॉलिड फैक्ट के साथ बटरस कर सकते हो। अगर आपके पास आपके फैक्ट्स बहुत ही सॉलिड है तो आप अपने आर्ग्यूमेंट को सपोर्ट कर सकते हो, उसको स्ट्रेंथन कर सकते हो, मजबूती प्रदान कर सकते हो। मूव करेंगे नेक्स्ट वर्ड पे। नेक्स्ट वर्ड हमारा फोर्जरी। फोर्जरी क्या होता है? ये एक नाउन है जिसका मतलब होता है the action of copying a document, signature, bank note और वर्क ऑफ आर्ट, यानी ये एक ऐसा एक्शन है जिसमें क्या किया जाता है, कॉपी की जाती है किस चीज़ की, किसी डॉक्यूमेंट की, किसी सिग्नेचर को, या बैंक नोट या वर्क ऑफ आर्ट, इन तरह की चीज़ों को कॉपी किया जाता है, ठीक है, वो भी एक इलीगल तरीके से मोस्टली, ठीक है। सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, काउंटरफीटिंग या फेकिंग। ट्रिक क्या हो जाएगी, फोर्जरी करने वाले लोगों को फॉरगिव नहीं करना चाहिए। फोर्जरी एक काइंड ऑफ क्या है, ये काइंड ऑफ क्राइम है, ठीक है। जब हम किसी के सिग्नेचर डुप्लीकेट उतारते हैं तो क्या होगा, वो एक क्राइम ही तो है ना। तो फॉर्जरी करने वालों को फॉरगिव नहीं करना चाहिए, माफ़ नहीं करना चाहिए। तो इस ट्रिक से आप ये वर्ड याद रख सकते हो। एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए, he expend five years in prison for forgery. उसने पाँच साल को पाँच साल के लिए जेल में भेज दिया गया, किस वजह से, फोर्जरी करने की वजह से। हिंदी में इसे हम जालसाजी भी कहते हैं, ठीक है। मूव करते हैं नेक्स्ट वर्ड पे। नेक्स्ट वर्ड है हमारा, एक फ्रेज है ये, कौन सा phrase, stand a chance. Stand a chance का मतलब क्या होता है, to have a chance of success, यानी किसी भी चीज़ में सफलता का चांस होना, ठीक है, उसे हम कहते हैं स्टैंड अ चांस। याद करने की ट्रिक देखिए, उसका डांस में स्टैंड अ चांस नहीं है, यानी उससे डांस से क्या हो सकता है, उसके डांस में कोई भी सक्सेस का चांस ही नहीं है, यानी उसका डांस में स्टैंड अ चांस ही नहीं है। तो इस ट्रिक से आप ये वर्ड याद रख सकते हो। अब एग्जाम्पल देखेंगे, he doesn't stand much of a chance in election, उनका इलेक्शन में कोई चांस ही नहीं है जीतने की, ठीक है, या सक्सेस पाने की। तो इस तरह से आप ये वर्ड याद रख सकते हो और एग्जाम्पल सीख सकते हो कि इसको सेंटेंस में कैसे यूज़ करना है। उम्मीद करती हूँ सारे के सारे वर्ड्स आपको पसंद आए होंगे, ट्रिक आपको हेल्पफुल लग रही होगी, और अगर आपको ये सेशन अच्छा लग रहा है तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपका फीडबैक क्या है, और आप मुझे ज़रूर शेयर कर सकते हैं कि आप इसको इस ट्रिक से कैसे आपको हेल्प मिल रहा है, ठीक है। आप जो बोलते हो वही क्या है मेरे लिए मोटिवेशन है। सो उम्मीद करती हूँ आपको ये सेशन पसंद ज़रूर आ रहा होगा। तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने वैल्यूएबल कमेंट फीडबैक में के तौर पे ज़रूर दें। This is about today, thank you and have a nice day.